बिहार को कैसे देख रहे हैं, क्योंकि बिहार में जंगल राज फिर से बढ़ रहा है।
देखिए, बिहार में जो हुआ वो शासन और सुशासन को शर्मसार करने वाली घटनाएं फतुहा में हुई। पुलिस प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर पर समीक्षा कर रहा हो, नाक के नीचे ये घटना घटी, पत्रकार पीटे गए, उसके बाद भी कह रहे हैं कि ये बीजेपी का अफवाह है, बीजेपी झूठा आरोप लगा रहा है। शासन अगर चलता है धमक से, शासन चलता है इकबाल से, शासन चलता है किसी के रौब से। शासन देखना हो नीतीश बाबू का को तो आ जाएं, उत्तर प्रदेश बगल में है जोगी जी के यहाँ, जोगी जी का शासन चलता है। ये कहते हैं आपसी रंजिश था, वहां भी कोई आपसी रंजिश करके अगर करता है ऐसा तो उसको तुरंत जमी जोत कर दिया जाता है।
लेकिन वो साफ कह रहे हैं कोई है ही नहीं, लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल इक्वल है, बिल्कुल लाइन पर है।
मैं तो कह रहा हूं कि बिहार के कोई जिले को जाकर के देख रहे हैं, मैं बेगूसराय में आमंत्रित कर रहा हूं आपको और पूरी टीम को, जिनको ये शंका हो, महीने में 20-25 अपराध हो रहे हैं, हत्याएं हो रही है। अब व्यवसायी जाकर के कलेक्टर को अपना चाबी सौंप रहा है, कह रहा कि अब यहाँ नहीं रहेंगे। भागलपुर के पीरपैंती में बहन नीलम यादव के स्तन काट के हत्याएं की कर देती है और अपराधी बेखौफ घूमते रहते हैं। फिर भी अगर अपराध नहीं है तो इसका तो कोई थेथरोलॉजी का जवाब नहीं है।
ऑपोजिशन के तांत्रिक और तानाशाही सरकार है बीजेपी। Nitish Kumar कह रहे हैं लेट्स हैव यूनाइट, एकता लाइए तभी चुनाव जीत पाएंगे।
Nitish Kumar एकता कहाँ चाहते हैं? Nitish Kumar तो अपने चाहते हैं कि कोई उनका नाम ले ले कि विपक्ष के नेता होंगे। जी, केसीआर आया था ना पटना में, ये सोच रहे थे कि केसीआर उनका नाम लेगा, केसीआर सोच रहा था Nitish Kumar मेरा नाम लेंगे। दोनों में खींचातानी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और वही अभी जब उन्होंने कहा तो सलमान खुर्शीद ने एक कहानी सुनाया अपने लहजे में, उन अपने अनुभव को कि आई लव यू कौन कहेगा, ये एक है, पहले कौन आई लव यू कहे। तो जयराम रमेश ने लुल्लू लुल्लू दिखा दिया, उसने कह दिया कि अगर आना है तो राहुल गांधी के चरणों में आके नीतीश बाबू शरणम गच्छामि हो जाओ।
बीजेपी कोई पार्टी नहीं है, उद्धव ठाकरे कह रहे हैं मैंने बीजेपी छोड़ दिया, हिंदुत्व नहीं छोड़ा है।
देखिए, उद्धव ठाकरे जी महबूबा मुफ्ती की आवाज़ बोल रहे हैं, जो कल उन्होंने महबूबा मुफ्ती यही बोली है।
उद्धव ठाकरे जी आज उनके शासन में जो हिंदुओं को तबाह और बर्बाद किया गया जब वो मुख्यमंत्री थे, तो कौन सा हिंदुत्व की बात कर रहे हैं? भारतीय जनता पार्टी शिवाजी महाराणा प्रताप के हिंदुत्व की बात और शासन की बात और देशभक्ति की बात कर रहा है। ये अब संकट में फंसे हैं, एक तरफ कुआं है, एक तरफ खाई है। वो उस जमात से निकल नहीं सकते जो हिंदुत्व को अपमानित करने का काम करता है। कांग्रेस और एनसीपी उस जमात में मुख्यमंत्री बन गए और हिंदुओं को तबाह और बर्बाद किया। अब ये कहाँ जाएं इसी संकोच में।
लेकिन संजय राउत ये भी कह रहे हैं कि जिस तरीके से चीज़ें देखी जा रही है, अमित शाह जो है मराठियों और महाराष्ट्र के बहुत बड़े दुश्मन हैं।
चलिए, कौन क्या बोलता है मुझे उसका चिंता नहीं। उद्धव ठाकरे जो शासन किए मुख्यमंत्री के रूप में, वो महाराष्ट्र के मराठियों को, महाराष्ट्र के सनातनियों को समझ में आ गया कि ये गैर सनातनी इनका शासन रहा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.